हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सीखेंगे टाइमिंग को कन्वर्ट करना। टाइमिंग को देखिए किस अकॉर्डिंग, तो देखिए 12 आवर टाइमिंग को 24 आवर टाइमिंग में कन्वर्ट करना या 24 आवर टाइमिंग को 12 में कन्वर्ट करना। तो इसका मीनिंग क्या है, देखिए हमें पता है कि 12 आवर टाइमिंग क्या होती है। जैसे हम बोलते हैं वन, एक बज गया, दो बज गए, थ्री बज गए या फोर बज गए, इस टाइमिंग को 24 आवर्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो देखिए आपको पता है रात के मिड नाइट, मिड नाइट होती है जब रात के बारह बज जाते हैं, ट्वेल्व बजे, उसको बोलते हैं ज़ीरो ज़ीरो आवर्स। तो ज़ीरो, ये देखिए ये डॉट डॉट से पहले तो हमारे पूरे आवर्स होते हैं और इसको हम यहाँ पे जो ज़ीरो ज़ीरो आती है ये हमारे मिनट्स के लिए होती है। तो आपको पता है रात के जब हमारे ट्वेल्व बजते हैं मिड राइट, मिड नाइट के, तो उसको ज़ीरो ज़ीरो आवर्स बोलते हैं ट्वेंटी फोर आवर्स में। देखिए ट्वेल्व आवर को ट्वेंटी फोर आवर्स में ट्वेल्व को ज़ीरो ज़ीरो बोलेंगे। वन ए एम सुबह की, जैसे अब देखिए रात को बारह बजे हमारी सुबह अगली सुबह स्टार्ट हो जाती है, तो सुबह के टाइमिंग को हम ए एम से डिनोट करते हैं। और हमारी जो शाम की टाइमिंग होती है, देखिए दोपहर के बारह बजे के बाद जो टाइमिंग होती है उसे हम पी एम से डिनोट करते हैं। ट्वेल्व नून मीन्स दोपहर के बारह बजे को ट्वेल्व, ओनली ट्वेल्व नून बोलते हैं। फिर उसके बाद जो एक बजा तो उसके बाद हम वन ए एम बोलेंगे इसको, two sorry one P M, two P M. तो ये जो शाम की दोपहर के बाद की जो टाइमिंग होती है उसको हम पी एम से डिनोट करते हैं। और जो सुबह लेके रात के एक बजे से जो हमारी दोपहर के बारह बजे से पहले तक की टाइमिंग को हम ए एम से डिनोट करते हैं और शाम वाली को हम पी एम से डिनोट करते हैं। तो देखिए इसको तो हमने बोला जैसे रात का एक बजा तो हम one P M, sorry one A M, two A M, three A M, four A M. और जब हम दोपहर बारह बजे को हम बोलेंगे twelve noon, one P M, two P M, ये दोपहर के दो बजे। तो ये तो था ट्वेल्व आवर्स के टाइमिंग। अब इसी को ट्वेंटी फोर आवर्स में कैसे करते हैं, ये जो ए एम है इसको बोलेंगे one hour, two A M, two hour, three A M, three hours, four hours, five hours, six, तो इसको सारे को आवर्स बोलेंगे। और ट्वेल्व को ट्वेल्व आवर्स ही बोलेंगे। जो ट्वेल्व नून होती है, अब देखिए मिड नाइट के ट्वेल्व को तो ज़ीरो आवर्स बोलते हैं और ट्वेल्व नून को दोपहर के ट्वेल्व को ट्वेल्व आवर्स बोलते हैं। फिर वन के बाद क्या बोलेंगे, ट्वेल्व के बाद thirteen hours, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, ये twenty four hours means twenty four hours में हमें चौबीस घंटे में टाइमिंग बतानी है। तो हम कैसे करेंगे, ट्वेल्व के बाद भी हम ट्वेंटी फोर तक देखिए काउंट करते हैं हम ट्वेंटी थ्री तक, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री आवर्स हो गई हमारे ट्वेंटी फोर आवर्स की काउंटिंग। ये क्या काउंटिंग थी हमारी, जो टाइमिंग थी ये हमने ट्वेल्व आवर्स से ट्वेंटी फोर आवर्स में टाइमिंग सीखी। तो ट्वेल्व को ट्वेंटी फोर आवर में कैसे डिनोट करते हैं। अगर इसी का उल्टा हम करें कि ट्वेंटी फोर आवर्स को जो है वो ट्वेल्व आवर्स में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो हम क्या करेंगे, इसका ये वाला पार्ट देख लेंगे। अगर जैसे मान लीजिए मैं आपको कहती हूँ कि फोर फोर ए एम को जो है हमारा ट्वेंटी फोर टाइमिंग में बताओ तो ट्वेंटी फोर टाइमिंग इसकी क्या होगी? फोर आवर्स और अगर मैं फोर आवर्स को ट्वेल्व टाइमिंग कहूँ तो इसका आवर्स का क्या हो जाएगा? ए एम फोर आवर्स का four A M six seven hours का सेवन ए एम सिक्स का सिक्स ए एम तो ट्वेंटी फोर आवर्स का ये उल्टा हो जाएगा ट्वेल्व में। ट्वेल्व का ट्वेंटी फोर में बताना है तो आपको ये लर्न करना है, ट्वेंटी फोर का ट्वेल्व में बताना है तो आपने ये वाला लर्न करना है। जैसे हम एग्जाम्पल देखते हैं, देखिए आपके पास एग्जाम्पल है four four fifteen A M means इसका मतलब क्या होता है कि फोर आवर्स और फिफ्टीन ये मिनट होते हैं तो हम इसको लिख सकते हैं। अगर हमने ट्वेंटी फोर में कन्वर्ट करना है तो फोर फिफ्टीन आवर्स में लिखेंगे इसको। सिक्स थर्टी पी एम है तो हम इसको क्या लिखेंगे? सिक्स थर्टी में ट्वेल्व ऐड कर देंगे। मीन्स देखिए आपने, हमने देखा कि सिक्स में सिक्स का एटीन आवर्स बनता है तो हम लिखेंगे इसको एटीन और ये डॉट डॉट मीन्स मिनट का तो थर्टी तो था तो थर्टी आवर्स लिख दिया। टेन टेन है तो टेन में ट्वेल्व जोड़ के, जो देखिए टेन का क्या था, टेन पी एम में टेन जोड़ रखे हैं हमारे, सॉरी ट्वेल्व जोड़ रखे हैं यहाँ पे तो ट्वेंटी टू आवर्स था तो हम लिखेंगे ट्वेंटी टू और डॉटेड टेन आवर्स। तो इसको ऐसे कन्वर्ट करते हैं। और ट्वेंटी फोर को ट्वेल्व आवर्स में कन्वर्ट करना है तो देखिए कि ये तो हमारे आवर्स में तो दे रखा है तो हमें पता है कि फोर और फिफ्टीन आवर्स हैं तो हम इसको कैसे लिखेंगे, फोर फिफ्टीन ए एम। और फोर्टीन ट्वेंटी फाइव आवर्स हैं तो देखिए फोर्टीन यहाँ पे आता था हमारा तो फोर्टीन को हम क्या लिखते थे, टू, तो हम इसमें से ट्वेल्व लेस करते हैं। तो देखिए सीधा सा हम अगर फॉर्मूला देखें तो ट्वेल्व आवर को ट्वेंटी फोर बनाने के लिए हम क्या करते थे, ट्वेल्व ऐड करते थे। ट्वेल्व आवर्स को, ट्वेल्व आवर टाइमिंग को ट्वेंटी फोर टाइमिंग बनाने के लिए ट्वेल्व ऐड करते हैं, और जो ट्वेंटी फोर टाइमिंग को ट्वेल्व बनाने के लिए हम ट्वेल्व लेस करते हैं। तो देखिए अगर ट्वेल्व से बिग है नंबर, अगर तो ट्वेल्व से बड़ा नंबर है, मान लीजिए थर्टीन से लेके ट्वेंटी थ्री तक बड़ा बिग नंबर है, तो तो हम ट्वेल्व ऐड और लेस करते हैं। अगर छोटा है तो हम उसमें आवर्स या ए एम पी एम का रोल देखते हैं। तो देखिए fourteen dotted twenty five hours है, फोर्टीन आवर्स और ट्वेंटी फाइव मिनट बोल सकते हैं इसको। तो ये फोर्टीन ट्वेल्व से बड़ा है तो हम क्या लिखेंगे, फोर्टीन ट्वेंटी फाइव में से ट्वेल्व आवर्स को लेस करेंगे तो two minute sorry two hours two twenty five P M लिख देंगे इसको। तो ऐसे ही इसमें से भी ट्वेल्व लेस कर देंगे। तो आपने यही जो टू सम्स हैं इनको कन्वर्ट करना है ट्वेल्व आवर टाइमिंग को ट्वेंटी आवर में और ट्वेंटी आवर टाइमिंग को ट्वेल्व आवर में। Okay students, thank you.